Hello guys, welcome back to the video. आज हम डिस्कस कर रहे हैं, अगर आपको Pull up bar लगाना है अपने घर के अंदर तो क्या आपको एक wall mounted pull up bar लगाना चाहिए या फिर एक door mounted pull up bar लगाना चाहिए। वैसे तो दोनों Pull up bars काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, बट जहाँ पे हम वेट कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं, नंबर ऑफ एक्सरसाइज आप किस Pull up bar के साथ ज़्यादा कर पाओगे, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पे इन दोनों Pull up bar के अंदर एक डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि आपको वॉल माउंटेड लेना चाहिए या फिर एक door mounted pull up bar लेना चाहिए। सो कंपेयर करते हैं और मैं आपको बताता हूँ मेरे पर्सनल ओपिनियन क्या है दोनों Pull up bar को यूज़ करने के बाद। So let's start. So first let's start with the doorway pull up bar. इसको आप अपने डोर के बीच में लगाते हो या फिर कोई भी कॉरिडोर है जहाँ पे दोनों तरफ वॉल है वहाँ पे आप इसे प्लेस कर सकते हो। और मैंने इसे प्लेस करा है एक तरफ अपनी वॉल पे और दूसरी तरफ एक वुडन डोर है, because मेरे घर के अंदर कहीं पे ऐसी जगह ही नहीं है जहाँ पे मैं इसे फिक्स कर पाऊँ, तो यही एक सूटेबल प्लेस थी। अब ये Pull up bar अपने अंदर काफ़ी स्टेबल है, बट इसे आप जहाँ पे फिक्स करते हो ना वहाँ से इसकी स्टेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा डिटरमाइंड होती है और इन्फ्लुएंस्ड होती है। अब मैंने इसे वुडन डोर पे फिक्स कर रखा है तो ये मेरी वुड को पीछे पुश कर रहा है, जिस वजह से देखिए वुडन डोर मेरा क्रैक होने लग गया है। तो इसका जो वेट कैपेसिटी आती है वो 110 केजीज या 100 केजीज तक की ही रहती है। स्टेबिलिटी के मामले में काफ़ी स्टेबल है, you could see, but ये हमेशा एक wall mounted pull up bar से कम ही स्टेबल रहेगा। दूसरी तरफ wall mounted pull up bar हमेशा ज़्यादा स्टेबल और ज़्यादा रिजिड होते हैं। एज you could see, मैं 90 केजीज का बंदा हूं और मैं इसके ऊपर लटकूंगा तो इसको कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला। ये मेरी रैक के साथ अटैच्ड है Pull up bar और ये वॉल से सपोर्ट ले रखा है, इसी वजह से मैं इसे wall mounted pull up bar की कैटेगरी के अंदर रखता हूँ। और ये इमूवेबल है, रिजिड है, आप इसके ऊपर ज़्यादा लोड डाल सकते हो, साथ ही में ज़्यादा स्टेबल है डोर Pull up bar से। सो, दूसरा डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है नंबर ऑफ ग्रिप्स आप कितनी ले सकते हो। तो ये एक straight handle pull up bar है, तो इसके साथ आप पुलअप्स की ग्रिप ले सकते हो जो कि फर्स्ट ग्रिप हो गई, और सेकंड चिन अप की ग्रिप ले सकते हो। That's it. Wall mounted pull up bar जो आप देख रहे हो इसके अंदर भी आपको एक सिंगल हैंडल मिल जाता है, तो इसके अंदर भी आप दो ही तरीके की ग्रिप ले पाओगे। बट इसमें अच्छी बात क्या है कि ये काफ़ी ज़्यादा वाइड है, तो आप वाइड पुलअप्स की ग्रिप भी ले सकते हो, साथ में अगर आपको पास से पकड़ना है तो वहाँ पे भी आप पकड़ सकते हो। इसके साथ आप वाइड ग्रिप नहीं ले सकते, आप स्मॉल ग्रिप लेना चाहते हो तो उस Pull up bar के अंदर आप ग्रिप ले सकते हो। But wall mounted pull up bars के अंदर आपको Multi-Grip, अ, का भी ऑप्शन आता है, तो अगर आप wall mounted pull up bar लेने जा रहे हो तो Multi-Grip pull up bar ले सकते हो, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा ग्रिप मिल जाएगी। और आपको अगर अपना रिस्ट का टर्न और ट्विस्ट करनी है तो आप उस Pull up bar के साथ ज़्यादा कर पाओगे। बहुत ज़्यादा करके भी 9 से 10 ग्रिप मिल जाती हैं Multi-Grip pull up bar के अंदर, तो आप वाला ऑप्शन एक्सप्लोर कर सकते हो।
तीसरा डिफरेंशिएटिंग फैक्टर जिसके ऊपर हम बात करेंगे कि आप किस पुल अप बार के साथ वेटेड पुशअप्स कर सकते हो, तो उसके लिए मैंने एक बैग तैयार किया है जिसको मैं अपने वेट की तरह यूज़ करूंगा। तो इसके अंदर मैं डंबल्स डाल देता हूँ। ये देखिए फाइव के जी का डंबल डाल दिया है और ये एक और फाइव के जी का डंबल। अब ये टेन के जी का एडिशनल वेट मेरे पास तैयार हो गया है। तो अब मैं अपने बॉडी वेट के साथ ये दस किलो का वजन और उठाऊंगा। सो ट्राई करते हैं। अब मैं आपको वेटेड पुलअप्स करके दिखाता हूं और वेटेड पुलअप्स करने के लिए हमेशा एक wall mounted pull up bar अच्छा सपोर्ट देता है, तो मैं इसके ऊपर ही ट्राई करता हूं। देखिए वेटेड पुलअप्स करने के लिए Doorway पुलअप बार इतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होता है। अगेन मैं वो कहूँगा कि आपने जिस सरफेस के ऊपर इसे फिक्स कर रखा है उससे काफ़ी इन्फ्लुएंस्ड होती है इसकी स्टेबिलिटी, बट ऑल्दो मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो मुझे अभी कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स की आवाज़ आ रही है यहाँ से कि यहाँ से स्लाइड कर रहा है। तो जैसे ही वजन 100 किलो से ऊपर चला जाता है ये पुलअप बार काफ़ी कम स्टेबल हो जाता है और इसमें रिस्क भी रहता है, इसका निकल सकता है और मैं गिर सकता हूँ ज़मीन के ऊपर। तो आपको वेटेड पुलअप्स कभी भी एक डोर पुलअप बार के ऊपर नहीं करना है, चाहे वो आपका कितना भी महंगा हो। अगले फैक्टर के ऊपर बात कर लेते हैं जो कि है ड्यूरेबिलिटी। कौन सा पुलअप बार ज़्यादा लंबे समय तक चलेगा और नहीं टूटेगा। तो जैसा मैंने आपको दिखाया, wall mounted pull up bar मेरी मेरी रैक अटैचमेंट के साथ आया है, तो जितना वेट मेरी रैक ले सकती है उतना ही वेट ये पुलअप बार भी ले सकता है। और ये सिंपल एक मेटल पीस है, स्ट्रेट रॉड है और पाउडर कोट इसके ऊपर हो रखा है, तो ये कभी रस्ट नहीं खाएगा और वेटेड पुलअप्स करने में भी ये टूटेगा नहीं फॉर श्योर। दूसरी तरफ ये जो Doorway पुलअप बार है, बोल्ड फिट ब्रांड से मैंने परचेज़ किया है। इसकी वेट कैपेसिटी 100 किलो तक की है। वेटेड पुलअप्स आप इसके साथ नहीं कर सकते और ये कम रिजिड है जिस सरफेस के ऊपर आप इसे लगाते हो। तो अगर ये इन केस निकल के गिर गया ना तो ज़मीन पे गिर के टूट सकता है फॉर श्योर। और अगर आप सस्ते पुलअप बार ले रहे हो वॉल माउंटेड के अंदर ही, जो कि कोर ब्रांड के आते हैं, तो उसके अंदर आपको फोम ग्रिप्स मिल जाती हैं, फोम फटने लग जाएगी ओवर टाइम। और वो पुलअप बार अगर आप आउटडोर लगाते हो तो वहाँ पे रस्ट जल्दी देखने को आपको मिलेगी। सो उस पुलअप बार के अंदर कुछ वियर एंड टीयर हो सकता है, रस्ट लग सकती है। बट अगर आपकी रैक अटैचमेंट के साथ कोई पुलअप बार आया है, वो हमेशा बहुत ही सॉलिड, बहुत ही स्टेबल और बहुत ही ड्यूरेबल रहेगा। एक दिक्कत के बारे में मैं आपको और बताना चाहूँगा जो कि मुझे डोर पुलअप बार के साथ फेस हुई। यहाँ पे मैंने इसे प्लेस कर रखा है, ऊपर मेरे सीलिंग आ जाती है और मेरी हाइट भी काफ़ी ज़्यादा लंबी है, तो मैंने इसे अपनी मैक्स हाइट पे प्लेस कर रखा है। अब मैं जब इसके ऊपर लटकता हूँ पुलअप करने के लिए तो मुझे अपने पैरों को रोल करना पड़ता है बिकॉज मेरे घुटने ही ज़मीन तक आते हैं। और पुलअप करते समय सी दिस, मैं इस पुल अप बार के ऊपर नहीं जा सकता। तो डिपेंड करता है आप इसे कहाँ पे लगाते हो, बट इन पुल अप बार के साथ ना आपको जगह ढूंढनी पड़ती है अपने घर के अंदर जहाँ पे आप इसे दोनों दीवार के बीच में लगा पाओ। बट वॉल पुल अप बार के साथ आपको ये दिक्कत नहीं आती। तो wall mounted pull up bar के अंदर आपको हाइट काफ़ी अच्छी मिल जाती है। सी दिस, मेरे को अपने पैरों को रोल नहीं करना पड़ रहा, मैं खड़ा हुआ हूँ और मैंने जब अपनी आर्म को स्ट्रेच किया है वहीं पे मैंने पुल अप बार को एडजस्ट कर रखा है। अगर आपके पास रैक के साथ पुल अप बार नहीं है, आप एक इंडिविजुअल पुल अप बार भी खरीद रहे हो, तो सबकी जो दीवारें होती हैं वो 10-12 फीट की तो होती हैं, तो आप इसे ऊपर ड्रिल कर सकते हो और आपको पैरों को रोल नहीं करना पड़ेगा अगर आपकी हाइट इतनी लंबी है तो। सो मैं आपको इस पर पुल अप करके दिखाता हूँ। सी दिस, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, सो गाइज, इस वीडियो को देखने के बाद आपका क्या ओपिनियन बना? आपको अभी भी एक door mounted pull up bar लेना है या फिर इस तरीके का एक wall mounted pull up bar लेना है? देखिए, मैंने अपने पूरे वीडियो के अंदर एक एज देने की कोशिश करी wall mounted pull up bar को because of its innovative features, और ये काफ़ी सॉलिड है, रिजिड है, वेट कैपेसिटी इसकी ज़्यादा है, तो आप इसके ऊपर वेटेड पुलअप्स भी कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा नेसेसरी है अगर आपको ग्रोथ चाहिए अपनी पुलअप वेरिएंट्स के अंदर और आपको नंबर ऑफ रेपिटेशन ज़्यादा निकालने हैं। बट किस केस के अंदर आपको एक door mounted pull up bar की तरफ जाना चाहिए? तो वहाँ पे जो आपको ग्रिप मिलती है ना, वो सॉफ्ट ग्रिप मिलती है, काफ़ी कंफर्टेबल है। बट यहाँ पे आपको जो ग्रिप मिलती है ये एक मेटल ग्रिप है और ये आपके हाथ के अंदर इस तरीके के कैलस कर सकती है अगर आप ज़्यादा रेपिटेशन लगाओगे तो। ये बिल्कुल कंफर्टेबल नहीं है। बट एक अगर एडवांस्ड एथलीट है तो उसको ये ग्रिप पसंद आएगी, बट बिगनर्स को वो पसंद नहीं आएगी, उसको एक door mounted pull up bar की सॉफ्ट ग्रिप ही पसंद आएगी। साथ ही में अगर आपके घर वाले अलाउ नहीं करते हैं आपको दीवार के अंदर ड्रिल करने का, या फिर आप किसी रेंटेड अपार्टमेंट में रहते हो तो wall mounted pull up bar आप नहीं लगा सकते, बिकॉज वहाँ पे वॉल डैमेज हो जाती है। तो टेनेंट्स जो होते हैं ना वो अलाउ नहीं करते अपने अपार्टमेंट के अंदर ड्रिल करने का। तब भी आप एक door mounted pull up bar को देख सकते हो। बट अगर आप एक ओवरऑल पिक्चर देखोगे, एक सॉलिड, ड्यूरेबल और एक अच्छा कॉस्ट इफेक्टिव ऑप्शन क्या रहेगा, तो वो हमेशा एक मेटल पीस का wall mounted pull up bar रहेगा। So guys, which pull up bar should you get for yourself? A wall mounted pull up bar or a doorway pull up bar? The decision is very simple. Wall mounted pull up bar ज़्यादा बेटर होता है, ज़्यादा ड्यूरेबल होता है और ज़्यादा रिजिड होता है। और, और wall mounted pull up bar के साथ आप मल्टीपल ग्रिप ऑप्शन भी ले सकते हो, जिसकी वजह से आपकी ग्रिप स्ट्रेंथ टेस्ट हो सकती है और आप ज़्यादा वेरिएंट्स के अंदर पुलअप्स कर पाओगे। End of conversation, wall mounted pull up bars better होते हैं डोर माउंटेड पुल अप बार से। प्राइस इनका काफ़ी सिमिलर है, सो आप wall mounted pull up bar expect कर सकते हैं बारह सौ रुपये से स्टार्ट हो जाएगा। जो भी बेस्ट प्रोडक्ट के लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी।
मैं Doorway का भी एक ऑप्शन डाल दूंगा अगर आप ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं एक door mounted pull up bar खरीदने में, बट आपके पास एक डेडिकेटेड स्पेस होनी चाहिए जहाँ पे आप इसे परमानेंटली फिक्स कर सकें, otherwise it's not worth it, trust me. Wall mounted pull up bar ये जो है आप रैक खरीद लेंगे तो उसके साथ ही आपको मिल जाएगा, बट अगर आपको अलग से बाई करना है तो आपको अमेजोन पे बढ़िया डील्स मिल जाएंगी। सभी प्रोडक्ट लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल देता हूँ, वहाँ से आप जाके बाय कर सकते हैं। Guys thank you watching this video, I hope आपको पसंद आया होगा एक छोटा सा comparison about both the pull up bars. And और ऐसी वीडियोस देखने के लिए आगे भी हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के अंदर किसी और इक्विपमेंट का रिव्यू करते हुए। Bye bye.